Hello guys, welcome back to YouTube channel electricalstuff4u. दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि जो एसी के टन होते हैं उसमें कितने kilowatt होते हैं। दोस्तों आपने जब भी देखा होगा कि जो एसी होता है उसकी जो रेटिंग होती है वो हमेशा टन में होती है, जबकि जो अदर अप्लायंसेस हम घरों में यूज करते हैं जैसे कि टीवी है, पंखा है, बल्ब है, इनकी जो रेटिंग होती है जो वाट या kilowatt में होती है, कभी भी टन में नहीं होती। और हमें kilowatt या वाट में पता होता है कि ये कितनी बिजली की खपत करेगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि एसी के जो टन होता है उसमें कितने kilowatt होते हैं, क्योंकि हमें kilowatt से ही पता लगता है कि जो पर्टिकुलर एसी है वो कितनी बिजली की खपत करेगा, वो कितनी बिजली खाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें जो एसी होता है इसमें दो टाइप की पावर होती है। एक दोस्तों होती है कूलिंग पावर और एक होती है इनपुट पावर। अब दोस्तों जो कूलिंग पावर होती है वो जैसे कि आपको पता है कि नाम में ही कूलिंग है, तो जो एसी जितनी पावर रखता है रूम को कूल करने के लिए उस पावर को हम कूलिंग पावर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि जो एसी है उसमें टन का मतलब होता है कि मान लीजिए आप किसी कमरे में एक हज़ार किलो या एक टन बर्फ रख देते हैं तो जितनी वो बर्फ कमरे को ठंडा करेगी, मतलब एक टन बर्फ जितनी कमरे को ठंडा करेगी, सेम एक टन का एसी अगर आप उस कमरे में लगा देते हो तो उतनी ही कूलिंग वो एसी भी करेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से टन का मतलब होता है। दोस्तों इसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई है जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, वहां पर क्लिक कर कर आप देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों बात आती है कि अगर कूलिंग पावर का ये मतलब है तो कूलिंग पावर होती कितनी है एक टन में। तो दोस्तों एक टन में साढ़े तीन kilowatt कूलिंग पावर होती है, जिसे आप पैंतीस सौ वाट भी कह सकते हो। अब ऐसे ही अगर डेढ़ टन का एसी है तो आप तीन पॉइंट पांच को गुना कर लोगे डेढ़ सौ, तो वो बन जाता है पांच पॉइंट दो पांच kilowatt. ठीक है, मतलब बवंजा सौ पचास वाट। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे तो एक टन तो ऐसे फिर बहुत बड़ा हो गया, साढ़े तीन kilowatt तो बहुत ज्यादा बिजली की खपत करेगा। बट दोस्तों ऐसा नहीं है, ये कूलिंग पावर है ना कि इनपुट पावर। इनपुट पावर वो पावर होती है जो बिजली की खपत करेगी। अब कूलिंग पावर वो पावर है जिससे एसी ठंडा करने की क्षमता रखता है। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्लियर हुआ कि कूलिंग पावर क्या है। अब हम बात करते हैं इनपुट पावर की। तो दोस्तों इनपुट पावर वो पावर है जो कि हमारा एसी बिजली का यूज करेगा। ठीक है, अब आपको पता है कि इन लीड्स के द्वारा ही एसी में बिजली आएगी, करंट आएगा, तो वो कितनी पावर का यूज करेगा, कितना करंट लेगा, उसको हम इनपुट पावर कहते हैं और इसी के बेसिस पर इसके बिजली की खपत भी निकाली जाती है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि इनपुट पावर अलग होती है और कूलिंग पावर अलग होती है। मैक्सिमम लोग ये सोचते हैं कि कूलिंग पावर ही इनपुट पावर होती है, जबकि ऐसा नहीं है। ठीक है, तो अब बात आती है क्या इनपुट पावर भी साढ़े तीन kilowatt के बराबर होगी एक टन, तो हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आपको पता है कि कूलिंग पावर एक टन में साढ़े तीन kilowatt है, डेढ़ टन में पांच पॉइंट दो पांच kilowatt है, तो इनपुट पावर कितनी होगी? तो दोस्तों इसके लिए हम दो एग्जांपल्स लेंगे। हम डेढ़ टन के दो एसी लेंगे जो कि अलग-अलग कंपनी के हैं और उसको इनपुट पावर कैसे निकालेंगे हम उसके बारे में भी बात करेंगे।
तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो ये एक डेढ़ टन का लॉयड कंपनी का इन्वर्टर एसी है। दोस्तों अब बात आती है कि इसकी इनपुट पावर कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों आपको उसके लिए I S E E R rating card देखना है, जिसे आप स्टार रेटिंग कार्ड भी देख सकते हो। हर एसी पर आपको ऐसा कार्ड जरूर देखने को मिलेगा। दोस्तों इस पर स्टार रेटिंग दिखाई होती है कि ये थ्री स्टार का एसी है या फिर फाइव स्टार का। अब दोस्तों मैंने उसी एसी का रेटिंग कार्ड यहाँ पर लगा दिया है, आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये थ्री स्टार का एसी है और इस पर I S E E R जो रेटिंग है वो 3.55 दी गई है। इसके अलावा कंपनी का ब्रांड नेम जो कि लॉयड है वो भी दिया है और कूलिंग कैपेसिटी भी बताई है जो कि 100% 5050 वाट है, क्योंकि ये डेढ़ टन का एसी है। अगर ये एक टन का एसी होता तो ये 3500 वाट होती। अब नीचे आपको 50% कूलिंग कैपेसिटी बताई है, बट आपको सिर्फ 100% वाली कूलिंग कैपेसिटी ही लेनी है। ठीक है दोस्तों, अब मैं बताता हूं कि आपको इनपुट पावर कैसे निकालनी है। आपको सिंपल करना क्या है कि जो आपकी कूलिंग कैपेसिटी है 5050 वाट, उसको डिवाइड कर देना है I S E E R rating से, जो कि 3.55 है। इससे आपकी इनपुट पावर निकल जाएगी। तो जब आप इसे डिवाइड करोगे तो आपके पास आ जाता है 1422 वाट। इसका मतलब ये हुआ कि जो आपके पास लॉयड कंपनी का डेढ़ टन का इन्वर्टर एसी है और वो थ्री स्टार रेटिंग का है, वो 1422 उसकी इनपुट पावर है, ना कि 5050 वाट है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि जो ये एसी है ये एक घंटे में लगभग डेढ़ यूनिट बिजली की खपत करेगा, क्योंकि इसकी जो इनपुट पावर है वो 1420 वाट है। अब दोस्तों ऐसे ही मैं आपको अब I F B company के इन्वर्टर एसी के बारे में बताऊंगा जो कि फाइव स्टार रेटिंग का है। अब दोस्तों जे भी डेढ़ टन का एसी है। अब दोस्तों जे फाइव स्टार एसी के I S E E R rating card है, जिसमें आप देख सकते हो कि जो स्टार्स हैं वो फाइव है और इसकी I S E E R जो रेटिंग है वो 4.73 है। इसके अलावा जो इसकी कूलिंग कैपेसिटी है वो भी 5000 वाट है, जबकि जो थ्री स्टार एसी की कूलिंग पावर थी वो 5050 वाट थी, जो कि लगभग सेम है। अब दोस्तों आपको फिर से पता है जो इसकी इनपुट पावर है उसे निकालने के लिए आपको करना क्या है कि जो कूलिंग पावर है उसे डिवाइड कर देना है 4.73 से। तो दोस्तों जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास आएगा एक हज़ार सत्तावन वाट। तो दोस्तों अगर आपने देखा हो कि कितना डिफरेंस आ गया थ्री स्टार एसी में और फाइव स्टार एसी में, जबकि दोनों के दोनों एसी डेढ़ टन के हैं। जो थ्री स्टार का एसी था उसकी जो इनपुट पावर थी वो 1422 वाट आई थी, जबकि जो फाइव स्टार एसी है उसकी जो इनपुट पावर आई है वो एक हज़ार सत्तावन वाट आई है। इसका मतलब ये हुआ कि जो डेढ़ टन का फाइव स्टार रेटिंग का एसी है वो एक घंटे में एक यूनिट की खपत करेगा, जबकि जो डेढ़ टन का थ्री स्टार का एसी है वो एक घंटे में लगभग डेढ़ यूनिट की खपत करेगा, जिससे आपका बिजली बिल का काफी डिफरेंस आ जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको किसी भी एसी की इनपुट पावर निकालनी होती है। आई होप दोस्तों कि आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा, और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.